तो यह हैं मोटोला की तरफ से मोटो जी 64 जी से में पिछले कुछ दिनों से यूज कर रहा हूँ और इसके साथ मैंने रियलमी P1 और वीवर की तरफ से T3X को भी यूज किया है तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ क्या इस स्मार्टफोन को 15,000 के बजेट मे साथ में ही मिल जाएगा कुछ यूजर मैन्यूल मिलने वाली है 33 वोट का चार्जिंग अडाप्टर मिलेगा चार्जिंग केबल और सिम इजेक्टर तूल भी मिल जाएगा मेरे पास वेरियंट है वो है मिंट ग्रीन वाला 8GB रैम प्लास 128GB रोम वाला बेस वेरियंट जो कि अभी का टाइम पर 14 रिपलाइन में अविलेबल है बात करूं डिजाइन के तो स्मार्टफोन की साइट पैनल और बैक पैनल पोली कार्विनेट की मिल जाएगी बैक में मैट फिनिश मिलती है जो कि दिखने में थोड़ा सा प्रीमियम जरूर लगता है बाई कि देखो जो वही पुराना G54 वाला देखने को मिल जाता है कोई भी चेंजिस देखने को नहीं मिलेंगे इवन फ्रंट डिस्प्ले का डिजाइन भी ओल्मोस वेसा ही देखने को मिलता है बाई की इन हैं स्मार्टफोन अच्छा फील होता है थिकनेस इसकी 8.89 mm कि थोड़ा सा मोटा स्मा आएंगे उपर के साइट डेडिकेटर स्पीकर नहीं मिलता है जो एरपीस वाले स्पीकर है उसे ही ऐसे सेकेंडरी स्पीकर यूज किया है बात करो स्पीकर की क्वालिटी के तो देखो 15,000 के बजेटिके के अकौरिंग या पर अच्छे स्पीकर देखने को मिल जाते हैं उस इसे हम अभी पर्फुमेस वाले पार्ट में डिसकस करेंगे बात करो फ्रेंट डिजाइन और डिस्प्ले के तो देखो यहाँ पर 6.5 इंचेस की फूलेशी प्लस वाले एक IPS LCD पैनल मिलती है जो की 120 अच के रिफ्रेशर पर वोक करती है कोरने के गोडिल लग लास 3 का और कलर यहाँ पर अच्छे देखने को मिल जाते हैं यूट्यूब में 4K HDR वाली सेटिंग जरूर मिल जाती है पर 4K HDR पर प्लेव नहीं होता है मिक्सिमम यहाँ पर 1440p HDR पर प्लेवेक कर सकते हैं ओर ओर डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी देखने को मिल जाती है ओफिश सपोर्ट भी मिल जाता है जहां पर यहां तो दो सीम को यूज कर सकते हैं या फिर एक सीम या फिर एक एज्री काट को यूज कर पाएंगे IP52 का सेटिफिकेशन भी मिल जाएगा तो नॉर्मल वोटर स्प्लेश से कोई भी दिक्कत नहीं आएगी बैकि यहाँ पर 14 5G के बैं अनॉसमेंट मिल जाएगा अगर रिकॉर्डिंग अनॉसमेंट नहीं चीए तो अलग से थर्ट पार्टी एप को यूज कर सकते हैं बाइक अभी बात कर लेते पॉफरमेंस की तो यहाँ पर मीडियाटी की तरफ से डैमेज दी 7025 वाला प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो यहाँ पर LPDDR4X की रह में UFS 2.2 की स्टोरेज है अभी बात कर अगर डे टूडे यूजेस की तो देखो यहाँ पर पफॉमेंस में कोई भी इशू देखने को नहीं मिलता है बीजे माई में यहाँ पर 48 पेस तका सपोर्ट मिल जाता है COD में लो सेटिंग पर मैक्स का सपोर लगता है और देखो अगर आप गेमिंग करते वक्त विथाओट येरफोन ये स्मार्टफोन को यूज करते है मतलब स्पीकर को यूज करते हैं साउंड के लिए तो जो बैक पैनल है थोड़ी से वाइबरेट होती है और गेमिंग करते वक्त थोड़ा इरिटेटिंग आपक गेमिंग करते वक्त कोई भी लेक शर्टर देखने को नहीं मिला है और और अगर बात करूँ टेंपरिचर की तो स्मार्टफोन का टेंपरिचर बैक पैनल का 43 डिग्री से 46 डिग्री जा चुका था और यसा ने दो गंटे गेमिंग करके मैंने छोड़ दिया मतलब मैंने यह गेमिंग टाइम मिला था वह 30 गंटे 27 गंए परसेंट के आसपास था और अगर आप नॉर्मेली यूज करते हैं थोड़ा बहुत गेम प्ले करके तो 7-8 गंटे का स्क्रीन ओन टाइम मिल जाएगा मतलब आराम से एक डेर दिन तक आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है बागी बात करूँ हीटिंग की तो देखो स्म स्मार्टफोन का टेंपरेचर है वो 52 से 53 डिगरी चले गया था थोड़ा सा स्मार्टफोन ज्यादा हीट को आता गेमिंग करते वाग इतना स्मार्टफोन हीट नहीं वा है मैक्सिमम मुझे 46-47 डिगरी के आसपास देखने को मिला है जो कि नॉर्मल है क्योंकि अभी के स्मार्टफोन में अपडेट की थोड़ी सी प्रॉब्लम तो रहती है टाइम से अपडेट भी नहीं आते हैं और मोटुला के इस चीज पर जरूर ध्यान देना चाहिए बाई देखने को मिल जाते हैं जैसे की लिंग डिन हो गया एको हो गया जिससे आप अनिस्टॉल कर सकत हैं उसके साथ यहां पर जैसे होड़ गेम होटेपस मिलता है वीवाल स्मार्टफोन में वैसे ही कुछ एप्स मिल जाते हैं जहां पर एप रेकमेंडेशन जरूर आते हैं जिने आप अनिस्टॉल कर सकते हैं उसके अलावा स्मार्टफोन में कोई भी एट्स देखने को नही वाले हैं जो की बहुत ज्यादा हिल्फूल हो सकते हैं और यहां पर बहुत सारे कूल जेशर्स भी देखने को मिल जाते हैं जैसे कि अगर डबल क्लिक करते हैं पावर बटन को तो क्यामरा उपन हाजाएगा स्मार्टफोन को शेक करते तो फ्लेश लाइट ओन हो जाएगी उसके साथ थिंग सील के सेक्यूरिटी देखने को मिल जाती है बागी देखो अभी बात कर लेते हैं कैमरे की तो यहां पर बैक में वही सेम कैमरा सेटप मिल जाएगा पिछले साल की तरह जो 54 में देखने को मिला था 50 Megapixel का प्राइमेरी कैमरा है दूसरा कैमरा 8 Megapixel का अल् अल्गी बात करो कैमरी की क्योटी की तो देखो मैंने मोटो जी 64 के कैमरे को रियल मी P1 और T3X से कंपेर किया है और G64 का जो कैमरा है न वो मुझे थोड़ा सा बेटर लगा P1 और T3X से जहां पर G64 की फोटोज ना तो ज्यादा कॉंटरास्टी आती है रियल मी P1 के जैसे औ और overall कैमरी की क्वालिटी अच्छी देखने को मिल जाती है यूमन फोटो में भी जो कलर साइन से वो थोड़ा सा नेचुरल साइड देखने को मिलता है फोटो शाप आती है और मुझे मोटो जी 64 की फोटो रियल मी P1 और T3X से बेटर देखने को मिली है क्योंकि जो रियल मी में चाहें बात करें मेक्रो फोटो की अल्टर वाइड या पोट्रेट फोटो की जी 64 में ओर रोल जो क्यामरी की क्वालिटी देखने को मिल जाती है वो बेटर देखने को मिलती है रियल में P1 और T3X से कभी-कभी पोट्रेट फोटो में थोड़े-बहुत एजस मिसाउट ह हो जाते हैं बाकि उसके अलावा जो फोटो निकल के आती है वो अच्छी देखने को मिलती है उसके साथ यहां पर अल्ट्रा वाइड एंगल क्यामरा भी मिल जाता है 8 मेगा पिक्सल का देखो वाइड एंगल क्यामरा है तो 15,000 के बजेटे में एक अच्छी चोईस तो बनी जाता है वाइड एंगल फोटो की जो क्वालिटी वो भी अच्छी देखने को मिल जाती है हाले कि एजस में थोड़ा सा ब्लरीने सो डिस्टॉर्शन देखने को मिलता है वाइड के अलावा जो और और क्यामरी की क्वालिटी है वाइड एंगल क्यामरा से वो भी अच्छी को मिल जाएगी night photos में देखो G64 की photos ठिक थाक सी देखने को मिल जाएगी इतनी कुछ खास नहीं है मैंने जब compare किया था realme P1 और T3X से तो मुझे सबसे better realme P1 की photos सबसे better लगी है night photos में भाई कि यहाँ पर 16 विक्सल का selfie जी तो मिल जाएगा normal daylight में photos अच्छी क्लिक करके देता है color जो निचुरल साइट तो नहीं देता है पर quality अच्छी देखने को मिल जाएगी थोड़ा बहुत face को soft करने वाला effect भी आता है बाई कि अगर आप low light में आफी night में selfie क्लिक करते हैं तो थोड़ी बहुत noisy selfie देखने को मिल जाएगी वाई कि अभी बात करें अगर वीडियो की तो देखो यहाँ पर आप 1080p तक की वीडियो 60fps पर record कर पाएंगे और सबसे अच्छी बात यहाँ पर एक wise का support मिल जाता है hardware based जिसकी बज़े से जो quality निकल के आती है में 1080p तक की वीडियो 60fps पर record कर पाएंगे वहाँ से भी quality ठिक ठाक से आ जाती है इतनी कुछ खास नहीं है highlight और shadow part को इतने अच्छे से maintain नहीं किया है selfie वीडियो में तो दोस्तों यह तो था मेरे experience Moto G64 के साथ personally अगर मैं recommend करूं तो देखो दोस्तों यह smartphone अभी का ताइम पर 15 2000 के budget में call rounder smartphone है जहां पर अच्छे user experience के साथ सथ अच्छे camera की quality और अच्छी performance देखने को मिलती है और consider जरूर किया जा सकता है user experience तो यहां पर एक्दम top nose level का देखने को मिल जाएगा पर अगर compare करूं Realme P1 और T3X से तो वहां पर no doubt performance आपको better देखने को मिल जाएगी अगर आपको user experience के लिए अच्छा smartphone चीए जहां पर clean UI मिल जाए तो आप इसे जरू consider कर सकते हैं वाईगे दोस्तों अगर आप अब अब के टाइम पर Moto G64 Realme P1 और T3X के बीच में confused है तो उनका comparison वीडियो मेंने चैनल पर अल्रेडी upload कर दिया है जिसकी link यहां पर आपको top right corner पर द अब तेकले बाव दो